केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल कल एक दिवसीय दौरे पर रायपुर पहुँचे। एफसीआई का निरीक्षण करने के बाद उन्होंने दावा किया कि प्रदेश में चावल को लेकर बड़ा घोटाला किया गया है। उन्होंने आरोप लगाया कि केंद्र सरकार ने गरीबों के लिए जो चावल भेजा, उसमें बड़ी गड़बड़ी हुई है। उन्होंने रायपुर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में केंद्र में नरेंद्र मोदी सरकार की नौ साल की उपलब्धियों को गिनाया तो वहीं राज्य सरकार पर चावल को लेकर कई आरोप भी लगाए। केंद्रीय मंत्री ने राज्य सरकार की मंशा पर भी गंभीर सवाल उठाए।
जी, माननीय मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ की जनता को भ्रमित करने की कोशिश कर रहे हैं। पूरी तरीके से झूठ और फरेब से जनता को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, असत्य जनता के सामने रख रहे हैं। जब वो कहते हैं कि केंद्र सरकार को हम कह रहे हैं आप छियासी लाख मीट्रिक टन हम धान देंगे और केंद्र सरकार इकसठ लाख लेने को तैयार है। सच्चाई मैंने आपके सामने रखी, ना तो पैडी है, ना तो पैडी कम है पिछले वर्ष से, ना अभी तक वो पिछले वर्ष का ही जो अनुमानित था इकसठ लाख वो भी पूरा कर पाए।
केंद्रीय मंत्री श्री गोयल ने आरोप लगाया कि मुख्यमंत्री चुनावी साल में झूठ बोलकर किसानों में भ्रम पैदा करना चाहते हैं। कांग्रेस सरकार ने पिछली बार का केंद्र को इकसठ लाख मीट्रिक टन चावल पूरा नहीं दिया है। उन्होंने कहा कि अगर राज्य सरकार 100 लाख मीट्रिक टन चावल भी देगी तो केंद्र सरकार उसे लेने के लिए तैयार है।
जब सेक्रेटरी को पूछा गया कि बताओ भाई आप छियासी कहाँ से दोगे, और उसने जब स्वीकार किया कि हम तो इकसठ भी नहीं इस साल दे पाएँगे, तब जो जूट बैग्स हमने छियासी के हिसाब से पहले प्लान किए थे उसको घटाया। आप छियासी छोड़िए, सौ लाख टन दीजिए। मैं चैलेंज करता हूं भूपेश बघेल जी को, आप सौ लाख टन चावल दीजिए। अभी भी इकसठ लाख नहीं, आप छियासी इस साल का दे दीजिए। चलिए और आगे चैलेंज बढ़ा देता हूं। इस साल जो अभी का साल चल रहा है, इस साल का आप छियासी लाख दे दीजिए। जितने और जूट बैग चाहिए मैं सुनिश्चित करूंगा, क्योंकि वस्त्र विभाग भी मेरे पास है। जितने जूट बैग चाहिए मैं सुनिश्चित कर दूंगा। आप इस साल जितना माल देना है भेज दीजिए।
केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने कहा, केंद्र की ओर से जुलाई में उच्च स्तरीय जाँच टीम भी भेजी गई। जाँच टीम ने कहा कि राज्य सरकार ने गरीबों को मुफ्त अनाज देने के मामले में अपनी जिम्मेदारी ठीक से नहीं निभाई है।